सब्सक्राइब करें अपने यूट्यूब चैनल समराट मेडिकल नॉलग को और साथ में दबाए बेल आइकन को हमारे सभी वीडियो देखने के लिए नमस्कार दोस्तों आज हम लोग जनेंगे ओडी सेफ्टी इंजेक्शन के बारे में ये दो दवाओं का मिसरन है जिसमें सेफ्टी रियक्शन धाइसो एमजी तथा टेजोबेक्टर्म 31.25 एमजी मिला हुआ है जो एक बहुत ही अच्छा ब्रोड एस्पेक्टर्म पर किसी भी मेडिकल एस्टोर पर मिल जाता है इस विडियो के माध्यम से जनेंगे ओडी सेफ्टी ढाइसो एमजी इंजेक्शन का उप्योग कौन-कौन से विमारी को ठीक करने के लिए किया जाता है किस रूट से दिया जाता है कितनी मात्रा में दिया जाता है इस इंजेक जहनकारी के लिए बने रही है हमारे साथ। दोस्तों इस इंजेक्शन ODSF 200MG को खास कर छोटे बच्चों के लिए बनाया जाता है। इसका उप्योग बच्चों में होने वाला सम्मान ने सर्दी जुकाम को ठीक करने के लिए किया जाता है। जब बच्चे को सर्दी जुकाम के साथ बुखार आ जाता है, सर में दर्द करता है, इस परिशनी को खत्म करने के लिए एंटिवाइटिक के तोर पर ODSF 200MG इंजेक्शन को डॉक्टर द्वारा प्रिसक्राइब किया जाता है। डाइडिया में भी ODSF 200MG का उप्योग किया जाता है, जब बच्चे को लूज मोशन हो जाता है, तो उसे दिन में कई बार पाखाना होता है। ये एकसर छोटे बच्चों में तीथिंग के दोरान होता है, जब बच्चे को दंत अने का अने लगता है, तो दस्त के साथ उल्टी भी होता है, इसका अप्योग छोटे बच्चों में होने वाला गंभीर समस्या नीमोनिया में भी किया जाता है, जब बच्चे को खांसी के साथ बुखार आ जाता है अत्यधिक भलगम के वज़ा से संस लेने में परिशनी होता है चेश्ट में पैन होता है जिससे बच्चा बेचेन हो जाता है और अश्टेथोस्कोप लगा कर देखने पर सीटी जैसी रोंकाई सुनाई देता है तथा संस का अगती तेज होने पर बच्चे को करन बहने लगता है करन से तरल पदार्थ निकलता है करन में सूजन के वज़ा से दर्द करता है इस तरह के समस्या को ठीक करने के लिए भी OD safety injection Dysomg को उप्योग किया जाता है बच्चों में होने वाला skin infection में जब बच्चों के तुचा पर लाल चकता हो जाता है या वरण यानि घाव होने लगता है इस तरह के समस्या को ठीक करने के लिए भी OD safety Dysomg injection का उप्योग किया जाता है blood infection, bone infection तथा किसी भी प्रकार के सरजरी के बाद होने वाला infection को रोकने के लिए भी OD safety Dysomg injection का उप्योग किया जाता है OD safety Dysomg injection का उप्योग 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 ज्वर यानि टाफाइड फिवर को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर द्वारा किया जाता है जनेंगे OD safety Dysomg injection के डोजेज के बारे में तो दोस्तों 50-75 mg पर केजी परड़े बराबर भागों में बंट कर 5-7 दिन या अवस्यक्ता अनुसार उससे अधिक दिन सीरा मार्ग या पेशिगत रूट से दिया जाता है अब जनेंगे OD safety injection लगने के बाद क्या-क्या दुस्परभाव हो सकता है तो दोस्तों इस injection को लगने के बाद आपके बच्चे को उल्टी हो सकता है सरीर पर लाल चकता हो सकता है तथा दस लग सकता है ये इनके कुछ साधारन साइड इफ्यक्ट्स है OD safety injection के interaction के बारे में जनेंगे जैसे इस injection को लगने के बाद लगने के दोरन और कौन-कौन सी दबाए नहीं देना चाहिए तो दोस्तों इस injection को लगने के दोरन फुरुसेमाइड नमक दबा नहीं देना चाहिए इससे आपके बच्चे के किडनी पर बुरा प्रभाव पड़ता है साथ ही एजित्रोमाइसी नमक दबा भी नहीं देना चाहिए जैसे एजित्रल सस्पेंशन, एजिवेंट सस्पेंशन, एजिवेक्ट एलार सस्पेंशन इन सारी दवाओं को OD-Safety इंजेक्शन लगबने के दोरन नहीं देना चाहिए इससे आपके बच्चे के हिर्दे पर बहुत बुरा दुस्परभाव पड़ सकता है दोस्तों OD-Safety 500MG इंजेक्शन के बारे में और किसी भी तरह के जनकारी के लिए कोमेंट कीजिए साथे वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद